कुंडली में प्रथम और दशम भाव के स्वामियों के बीच भावों के परस्पर आदान प्रदान का क्या प्रभाव होता है? वैदिक ज्योतिष में परिवर्तन योग प्रथम और दशम भाव के स्वामियों के बीच भावों के परस्पर आदान प्रदान से एक शक्तिशाली संयोजन बनता है। पहला भाव आपके आत्मा, पहचान और समग्र व्यक्तित्व का प्रतिनिधित्व करता है, जबकि दशम भाव आपके करियर, सामाजिक स्थिति और समाज में कार्यों को नियंत्रित करता है। जब ये दोनों ग्रह भावों की अदला बदली करते हैं तो यह आपके जीवन को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित कर सकता है। यह आदान प्रदान अक्सर करियर की सफलता को बढ़ाता है, जिससे जातक में महत्वाकांक्षा और प्रेरणा की प्रबल भावना पैदा होती है। आप खुद को पेशेवर विकास और पहचान पर बहुत अधिक केंद्रित पा सकते हैं, क्योंकि आपकी पहचान आपके करियर से जुड़ जाती है। ये संयोजन बहुत प्रसिद्धि और अधिकार ला सकता है, खासकर अगर इसमें शामिल ग्रह मजबूत हों और chart में अच्छी स्थिति में हों। हालांकि, अगर ये ग्रह कमजोर या पीड़ित हों, तो चुनौतियां पैदा हो सकती हैं। निजी जीवन और काम के बीच संतुलन की कमी से खुद पर बहुत अधिक बोझ पड़ सकता है या आत्म देखभाल को अनदेखा किया जा सकता है। इन ऊर्जाओं को बुद्धिमानी से प्रबंधित करना महत्वपूर्ण है, ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि आपका व्यक्तिगत विकास और व्यावसायिक उपलब्धियां दोनों सामंजस्यपूर्ण रूप से पोषित हों। कृपया अधिक ज्योतिष अंतर्दृष्टि के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।